Good morning students. Welcome in online classes which are given by Saint Angels Public School. Class second, subject Vyakaran, chapter one, BHASHA. Students, आज हम आपको भाषा के बारे में जानकारी देंगे। भाषा शब्द भाष से बना है, जिसका अर्थ है बोलना। मन के भावों तथा विचारों का आदान प्रदान करना ही भाषा है। तात्पर्य यह है कि भाषा के द्वारा ही हम अपने विचार दूसरों के सामने प्रकट करते हैं। जैसे आपने देखा कि पहले चित्र में एक छोटा बच्चा अपने दादाजी से कुछ कह रहा है और दादाजी उसकी बात सुनकर तथा समझकर उत्तर दे रहे हैं तथा दूसरे चित्र में अध्यापिका श्यामपट्ट पर लिखकर बच्चों को कुछ समझा रही हैं। यही भाषा है। भाषा के तीन रूप होते हैं, मौखिक भाषा, लिखित भाषा तथा सांकेतिक भाषा। सबसे पहले आती है मौखिक भाषा। जब हम मुख से बोलकर अपने भावों को प्रकट करते हैं तथा सुनकर उसे समझते हैं, वह भाषा का मौखिक रूप कहलाता है। जैसे दिए गए चित्र में सुधा बोलकर अपनी बात अपनी सहेली से कह रही है तथा उसकी सहेली सुनकर उसकी बात समझ रही है तथा दूसरे चित्र में बच्ची फोन पर अपनी माँ से बात कर रही है। स्टूडेंट्स, यह भाषा का मौखिक रूप कहलाता है। इसके बाद आती है लिखित भाषा। जब हम अपने विचारों को लिखकर प्रकट करते हैं तथा पढ़कर समझते हैं, वह भाषा का लिखित रूप कहलाता है। जैसे दादाजी अखबार पढ़ रहे हैं, रोहन अपने मित्र को पत्र लिख रहा है। स्टूडेंट्स, यह भाषा का लिखित रूप कहलाता है।
इसके बाद आती है सांकेतिक भाषा। जब हम अपने विचारों को इशारों के माध्यम से व्यक्त करते हैं, वह भाषा का सांकेतिक रूप कहलाता है। जैसे गार्ड हरी झंडी दिखा रहा है तथा ट्रैफिक पुलिस वाला इशारों से वाहन को रोककर अपने भाव प्रकट कर रहा है। अर्थात जो बात हम इशारों में प्रकट करते हैं उसे भाषा का सांकेतिक रूप कहते हैं। स्टूडेंट्स, अब आप जान गए होंगे कि मन के भावों तथा विचारों का आदान प्रदान करना ही भाषा कहलाता है।